मार्च महीने में पहाड़ों पर हो रही बर्फबारी ने मुश्किलें बढ़ा दी हैं। Uttrakhand में केदारनाथ यात्रा में इस बार मुसीबतें बढ़ सकती हैं। केदारनाथ धाम में इस समय जहां तक देखो कई फीट बर्फ जमी हुई है। Gaurikund से केदारनाथ मार्ग की ओर छोटी लिनचैली तक बर्फ को हटाने का काम किया जा चुका है। बर्फ को हटाने में 100 से ज्यादा मजदूर लगे हुए हैं। हर बार अप्रैल महीने में यहाँ 1 या 2 फीट ही बर्फ रहती है, लेकिन इस बार 6 से 7 फीट बर्फ पड़ी है। मुश्किल ये है कि जैसे ही इस बर्फ को काटा जाएगा, Avalanche आने की संभावना हो सकती है। आपको बता दें कि रामबाड़ा से केदारनाथ का रास्ता कठिन है, जहां बर्फबारी के मौसम में Avalanche आते रहते हैं। इस बार 9 मई को बाबा के कपाट खुलने हैं और उससे पहले 17 किलोमीटर तक रास्ते से बर्फ हटाना और सुविधाएं ठीक करना प्रशासन के लिए चुनौती है।
हम लोगों ने 4 दिन पहले वहाँ पर 100 लोगों की एक टीम भेजी है और उन्होंने रामबाड़ा से ऊपर तक वो पहुँच चुके हैं। वहाँ तक उन्होंने बर्फ़ हटाने का कार्य कर दिया है और लगातार ये कार्य चल रहा है। हम लोग ये उम्मीद कर रहे हैं कि 10 से लेकर 15 अप्रैल के बीच हम लोग सारी बर्फ़ हटा देंगे और जो भी वहाँ पर बेसिक सुविधाएं हैं, जैसे शौचालय है, बिजली के पोल हैं, पानी है और हॉस्पिटल्स हैं, इनको जो भी नुकसान हुआ होगा 10-15 अप्रैल के बाद हम लोग उसमें कार्य करना शुरू कर देंगे।
जम्मू कश्मीर के शोपियां इलाके में बर्फबारी के चलते मुगल रोड जाम हो चुकी है। 84 किलोमीटर का ये रास्ता 2 रीजन को जोड़ता है। मौके पर अधिकारियों ने मुआयना कर काम तेज करने की हिदायत दी है। बर्फ हटाने के लिए मशीनें लगी हुई हैं, लेकिन बर्फ के साथ साथ पत्थर भी हैं, लिहाजा उन्हें दूसरी मशीनों के सहारे एहतियात से निकाला जाता है। अधिकारियों को उम्मीद है कि अप्रैल के तीसरे हफ्ते में यातायात सामान्य हो जाएगा। करीब 30 किलोमीटर का रास्ता साफ किया जा चुका है।
जो बर्फ़ है इस साल बहुत ज़्यादा हुई है और उसी वजह से मुगल रोड पे भी बर्फ़ बहुत ज़्यादा है और इसको क्लियर करने में काफ़ी टाइम लग रहा है और कई जगहों पे लैंडस्लाइड है, कहीं पे पत्थर भी हैं जिनको अलग तरह की मशीनरी उठाती है और बर्फ़ की स्नो कटर्स अलग होते हैं। तो वो सारी मुश्किलातों का सामना करते हुए जो मैकेनिकल इंजीनियरिंग टीम है वो आगे बढ़ रही है और हम 28 किलोमीटर तक पहुँच गए हैं। हमने ये 15 मार्च से शुरू किया था जो स्नो क्लियरेंस है और हमने लगभग 20-25 दिन का हम टाइम लेके चल रहे थे।
बर्फबारी अधिकांश जगहों पर मुश्किलें बढ़ाती है, लेकिन गुलमर्ग को तो इस बर्फबारी का इंतजार ही रहता है। यहाँ दुनिया भर से स्कीइंग करने लोग आते हैं और बर्फ पर दौड़ लगाते हैं।
मैं साइकिल, जो साइकिल में हिस्सा लेना चाहते हैं, साइकिल।
दूर दूर तक फैली सफेदी लोगों को लुभाती है। वादियों में पर्यटकों का इंतजार है, स्पोर्ट्स लवर्स का इंतजार है।
जो यहां आकर स्कीइंग का आनंद उठाएंगे। यहां स्कीइंग से जुड़े लोग बताते हैं कि यहां आने में कोई डर नहीं है, अब कश्मीर बदल चुका है।
देखिए, कुछ कुछ मीडिया चैनल्स जो बाहर में दिखाते हैं कि कश्मीर में हालत बिल्कुल ख़राब है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप एक बार वहाँ पर आ जाओ, आप देखोगे, आप एक के बदले 10 भेजोगे वहाँ से, इतना सेफ है। जो भी टूरिस्ट यहाँ पे आ रहे हैं, हर साल हमारी कोशिश होता है कि टूरिस्ट को यहाँ पे अच्छा रेस्पेक्ट मिले, अच्छा एडवेंचर करने का मौका मिलता है। हम मैसेज देना टूरिस्ट को, चाहे हिंदुस्तान का हो चाहे किसी भी जगह का हो, वो यहाँ पे आए बिना झिझक आए, हम उनके लिए, हम उनके सर्विस के लिए यहाँ पे तैयार हैं।
लेकिन बर्फ हमेशा खुशियां नहीं लाती, अक्सर चाहे अनचाहे हमें तकलीफ भी दे जाती है। डोडा जिले में आज़ाद मोहल्ले की पाइपलाइन को ठीक करने में लगे 3 कर्मचारी बर्फबारी में चोटिल हो गए थे, जिसमें एक की मौत हो गई तो 2 घायल हो गए।
कर रहे थे, पानी को ठीक कर रहे थे, तब तक सीधे ऊपर से बर्फ़ आई और बर्फ़ सीधे हमारे इसमें पड़ी। तो फारूक साहब हमारे ऊपर पड़ी, फारूक साहब बर्फ़ में चले गए, मुझे हवा से धक्का लगा, मैं और असलम साहब तो थोड़ा बर्फ़ के साथ में निकले हम।
उम्मीद कीजिए कि अप्रैल में पहाड़ों पर बर्फ नहीं गिरेगी और तब तक पहाड़ों के रास्ते क्लियर कर लिए जाएंगे ताकि केदारनाथ आने जाने में दिक्कत ना हो। और बाकी स्कीइंग करने वालों के लिए तो ये मौसम बेहद खुशगवार होगा ही। Bureau report, Zee media.